मैट्रिक और इंटर के सभी विध्यात्रियों के लिए बहुत ही बड़ी खुस खबरी जिहां दोस्तों मैट्रिक और इंटर के सभी छात्रों के लिए एक नया एलाम जारी कर दिया गया है विहार सरकार की तरफ से यहां पर जेख सकते हैं मैट्रिक और इंटर पास होने पर 25,000 यह चीजभे उनके खाते में ट्रैंसफर किया जाएगा यान्य आप लोगों को सिधा 25,000 की राशी जो है आपके खाते में ट्रैंसफर की जाएगी दोस्तों यहांपर बात करेंगे विहार सरकार सभी हास चात्रों को इंटर और मैटिक पास करने पर 25,000 और ग्रेजोशन पास करने पर 85,000 रुपे की रासी दी जाएगी दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि विहार सरकार की तरब से यह सबसे बड़ा ऐलान जारी किया गया विहार बोर्ड पर इच्छा 2022 को लेकर एक 20,000 पर किरासी दी जाएगी और ग्रेजोशन पास करने वाली छात्राओं को 25,000 की दोस्तों यहां पर बात करेंगे अगर आप लोग अभी तक हमारे टेलिग्रम ग्रूप को जोइन नहीं कियो तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है टेलिग्रम वीडियो नहीं देखे हो तो इसी चैनल पर हमने अल्रेडी वीडियो डाल रखा है आप जाकर देख सकते हो कौन कौन स्टुडेंट टॉप आए हैं विहार बोर्ड में आप लोग जाकर इस चैनल पर फर्स्ट वीडियो देखिएगा हमारा जो इसी चैनल पर डाला हुआ दोस्तों आप लोगों को बता दे कि यह स्कॉलर्शीप सभी चात्रों के खाते में आट्वेटिक ट्रांसवर कर दिया जाएगा डिवीटी एगरी के अजन से ठीक है तो दोस्तों आप लोगों को बताना चाहँगो सभी स्टुडेंस को कि आप लोग चिंता ना करें जो बिहार टॉपर आये हैं, उनको मिलेगा ही मिलेगा, साथी साथ जो बिहार बोर्ड फार्ट डिवेजर से पास आएंगे, उनको भी मिलेगा, तो समानने कैटिकरी सभी स्टुडेंस को मिलेगा, ठीक है, तो आप लोग थोड़ा से इंतिजार करें, कल को रिजल्ट जारी होने पाला है, आप लोगों का विहार बोर्ड इंटर के छातरों का, उसी समय सबी स्टुडेंस को यहां रासी दी जाएगी, तो चलिए, आई होग के वीडियो को पसंद आया हो, नेस्ट इंफरमेशन लेके आएंगे, बहुत जल तक तक के लिए टेक केर गुडबाएं,